राम राम दोस्तों, चलते हैं इंडियन आर्मी के लिए टेक्निकल, नर्सिंग असिस्टेंट और क्लर्क के लिए कुछ चुनिंदे फिजिक्स के क्वेश्चन और रेलवे ntpc में आपके लिए रामबाण साबित होगा। कार्य का मात्रक क्या होता है? कार्य का मात्रक जूल होता है। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? एक प्रकाश वर्ष जो है ये किसकी इकाई है? ये दूरी की इकाई होती है। पार्सेक किसकी इकाई होती है? पार्सेक जो होता है, पार्सेक जो है दूरी की इकाई है। निम्नलिखित में समय कौन सा मात्रक नहीं है? निम्नलिखित में से में समय कौन सा मात्रक नहीं है? प्रकाश वर्ष। दाब का मात्रक है। दाब का मात्रक क्या होता है? पास्कल होता है। ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या होता है? ज्योति तीव्रता का मात्रक कैंडेला होता है। मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई? मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति 1971 में लागू की गई। खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं? खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं? कैलोरी। विद्युत मात्रा की इकाई क्या होती है? विद्युत मात्रा की इकाई जो होती है वो एम्पियर होती है। एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई डायोप्टर होती है। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। हेडफोन का प्रयोग करें, उचित सुनाई देगा। एम्पियर क्या नापने की इकाई है? एम्पियर जो है वो हमेशा करंट को नापता है। निम्नलिखित में कौन वेक्टर मात्रा है? वेक्टर मात्रा है, इसमें कौन वेक्टर है? तो बल वेक्टर है। निम्नलिखित में कौन एक सदिश राशि नहीं है? निम्नलिखित में कौन एक सदिश राशि नहीं है? सदिश राशि द्रव्यमान नहीं है। अदिश राशि इसमें कौन है? बल, आघूर्ण, ऊर्जा, संवेग, ये सभी, तो ऊर्जा अदिश राशि है। निम्नलिखित में कौन सी एक सदिश राशि है? इसमें कौन सा एक सदिश राशि है? संवेग। पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? संवेग और वेग के अनुपात में कौन सी भौतिक राशि प्राप्त होती है? तो इसका आंसर द्रव्यमान हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। रॉकेट किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट जो है किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट जो है संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन न्यूटन ने किया था। पास्कल किसकी इकाई है? पास्कल दाब की इकाई है। क्यूसेक से क्या मापा जाता है? क्यूसेक से जल की बहाव, जल की गहराई, जल की मात्रा, जल की शुद्धता, तो जल का बहाव मापा जाता है। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। हेडफोन का प्रयोग करें, उचित सुनाई देगा। निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक प्रत्यास्थ है? निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक प्रत्यास्थ है? स्टील सबसे अधिक प्रत्यास्थ है। वह कौन सा बल है जिसके कारण पिंड धरती के केंद्र की ओर खींचा चला जाता है? वह कौन सा बल है जिसके कारण पिंड धरती के केंद्र की ओर खींचा चला जाता है? तो आंसर गुरुत्वाकर्षण बल हो जाएगा। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नजदीक होता है? पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नजदीक होता है? तो एक बटे छह हो जाएगा।
आर्किमिडीज का नियम निम्नलिखित में किससे संबंधित है? आर्किमिडीज का जो नियम है वो गुरुत्वाकर्षण के नियम, समकोण त्रिभुज का नियम, प्लवन का नियम, इनमें से कोई नहीं, तो जवाब देंगे आप। सयानता की इकाई क्या होती है? सयानता की इकाई जो है वो हमेशा जो होता है वो पॉइज होता है। दूध से क्रीम निकालने में कौन सा बल लगता है? दूध से जब क्रीम निकालता है, बहुत वीवीआई क्वेश्चन, ये अपकेंद्रीय बल लगता है। चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? चाबी भरी घड़ी में स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, संचित ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा होती है। सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है ऑक्सीकरण द्वारा, नाभिकीय विखंडन द्वारा, आयनन द्वारा, नाभिकीय संलयन द्वारा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वायुमंडल में बादलों के तैरने का क्या कारण है? वायुमंडल में बादल के तैरने का जो कारण होता है वो आपको घनत्व होता है। वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या अपरिवर्तित रहेगा? मतलब कि परिवर्तन किस में नहीं होगा? तो घनत्व में कोई परिवर्तन नहीं होगा। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। हेडफोन का प्रयोग करें, ntpc में बाजी मारें। जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? जल में तैरना न्यूटन की जो होती है ये आपको तृतीय नियम गति के कारण होता है। निम्नलिखित में कौन सी राशि सदिश नहीं है? मतलब सदिश नहीं है मतलब आयतन। एंगस्ट्रम क्या मापता है? एंगस्ट्रम जो है क्या मापता है? एंगस्ट्रम तरंग दैर्ध्य को मापता है। किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़े को आपस में घिसकर पिघला दिया था? कौन सा ऐसा वैज्ञानिक है बर्फ के दो टुकड़े को आपस में घिसकर पिघलाया था? तो डेवी हो जाएगा। उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है। इसका प्रत्यक्ष प्रमाण सबसे पहले किसने दिया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है। इसका प्रत्यक्ष प्रमाण सबसे पहले जो है आपको रामफोर्ड ने दिया था। लोहे की सुई पानी की सतह पर तैरती है, इस परिघटना का क्या कारण है? लोहे की सुई पानी की सतह पर तैरती है। पृष्ठ तनाव। निम्नलिखित में किस द्रव का घनत्व सबसे कम होता है? निम्नलिखित में किस द्रव का घनत्व सबसे कम होता है? तो आपको पेट्रोल का घनत्व सबसे कम होता है। एक हॉर्स पावर बराबर कितने वाट के बराबर होता है? One H P. H P मेरा नाम भी एच पी है, हम जो है 746 वाट के बराबर है। बर्नौली प्रमेय आधारित है। बर्नौली प्रमेय जो है, बर्नौली प्रमेय किस पर आधारित है? वो ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक क्या होगा? बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक क्या होगा? इसका आंसर देंगे कमेंट बॉक्स में। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय, इनकलाब जिंदाबाद, शहीद भगत सिंह अमर रहे, चंद्रशेखर आजाद साहब अमर रहे, शिफूजी साहब जिंदाबाद।